या हाय फ्रेंड्स, तो आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं नई जॉब अपडेट जो है जावा फ्रेशर के लिए। तो पहले मैं आपको इसके बारे में जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में बताऊंगा, तो हमारे इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि शायद आप डायरेक्ट जब इस एप्लीकेशन को भर रहे हो तो आपको ये पता ना हो, राइट। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ये आ रहा है कॉन्कोर्स सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड की ओर से, और यहाँ पे जो एक्सपीरियंस मांगा गया है वो ज़ीरो से थ्री ईयर मांगा गया है। तो अगर आप फ्रेशर है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, मगर हाँ, अगर आप फ्रेशर है तो आपकी स्किल सेट्स जो है वो एज कंपेयर टू वन और टू ईयर एक्सपीरियंस जितना होना चाहिए। तो स्किल सेट्स की अगर बात करी जाए तो क्या-क्या चीज़ें होनी होती है जावा के अंदर, जैसे कि आपको एक कोई एक एमवीसी आना चाहिए, एक ओआरएम आना चाहिए आपको, और जो जावा का डीएसए लेवल है वो आपका तो इतना हो कि आपका मीडियम लेवल तक का अच्छा हो। और चलते हैं हम यहाँ पे, जो यहाँ पे आपको सैलरी मिलने वाली है एज पर इंडस्ट्री स्टैंडर्ड। तो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड की अगर बात करी जाए तो फ्रेशर के हिसाब से 25 से वो 50 के बीच में वेरी करती है हमेशा। तो इसके बीच में आपको सैलरी होने वाली है, तो 20 भी हो सकता है। और आपकी जो मार जो जॉब होने वाली है वो पुणे या नागपुर, अगर आप पुणे में हैं तो आप मान के चलिए कि आपका अच्छा ही पैकेज लगेगा, 3 से अबव ही लगेगा, और नागपुर में है तो आपका थोड़ा कम भी लग सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जावा फ्रेशर की रिक्वायरमेंट है, रिक्वायर्ड जो ईयर है वो यहाँ पे कुछ ऐसा मेंशन नहीं है, पास आउट ईयर भी यहाँ मेंशन नहीं है। और जिन्होंने मतलब कुछ भी ग्रेजुएशन करी है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इधर यूजी जो लिखा हुआ है वो एनी ग्रेजुएट और एनी स्पेशलाइजेशन है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने बीटेक ही कर रखा है तो आपको अप्लाई करना ज़रूरी है। तो बात कर लेते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की। तो क्या होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें आपको आनी चाहिए। पहले बात कर लेते हैं हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना चाहिए जावा के ऊपर, और अगर आप अभी भी इन चीज़ों को सीख रहे हैं तो आप ज़रूर इसके लिए अप्लाई ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपको एक लेवल पता पड़ेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं जावा के अंदर, राइट। तो एक्सपर्टीज होनी चाहिए आपकी कोर जावा के अंदर, जे टू डबल ई के अंदर, J S P, servlets, web services, Spring, Hibernate जो कि ओ आर एम है उस पर आपकी हैंड्स ऑन होना चाहिए। और प्रोफिशिएंसी आपकी होनी चाहिए या तो आपकी माई एसक्यूएल में हो या ओरेकल में हो, क्योंकि मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रीज के अंदर यही दो डेटाबेसेस का यूज मोस्टली किया जाता है, राइट। उसके बाद बात करते हैं तो object oriented design and development आपको आना चाहिए। और अगर उसके बाद हम बात करें तो design pattern to solve problem, तो एक तरीके से आपको कोई एक लॉजिक बिल्डिंग का क्वेश्चन दिया जाएगा तो वो चीज़ आपको आनी चाहिए। और बात करी जाए तो strong written and oral communication, ये तो आपका हर जगह पे किसी भी जॉब के लिए आप जाते हैं तो ये चीज़ होनी चाहिए। और हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए किसी भी एक वेब सर्वर पे। तो मोस्टली हम जावा के अंदर जो यूज़ करते हैं वो टॉमकैट यूज़ करते हैं, और I B M web sphere भी कहीं कहीं पे यूज़ किया जाता है, मगर इतना मोस्टली हम कॉमनली यूज़ नहीं करते हैं। तो टॉमकैट में भी अगर आपका है तो, तो भी हमारा काम चल जाएगा।
और बात करी जाए तो आपको टीम बिल्डिंग में कैसे प्रोडक्टिविटी इन चीज़ों को अप्लाई करते हैं और प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाते हैं टीम की, तो वो चीज़ आनी चाहिए। और ये सब आप देखेंगे तो ये आपके स्किल सेट्स पे पूरी डिपेंड होती है। अगर आपके स्किल सेट्स है, जैसे कि आपको स्प्रिंग बहुत अच्छे से आता है, तो आप जल्दी से माइक्रो सर्विसेज बना पाएंगे, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो टीम की प्रोडक्टिविटी है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी, राइट। तो स्किल सेट्स की हमने ये बात कर ली है। और स्किल सेट्स एक और बात आप देखना चाहते हैं तो ये शॉर्ट के अंदर आपके लिए यही चीज़ें स्किल सेट्स होने वाली है, right. Core Java, advance Java, advance Java में आपके पास आ जाएगी क्या क्या चीज़ें, सर्वलेट हो गया, जेएसपी हो गया, वेब सर्विसेज हो गया। और एमवीसी के अंदर आपके पास स्प्रिंग आ जाएगा, ओआरएम के अंदर आपके पास हाइबरनेट आ जाएगा, राइट। अगर आप इसके लिए बिल्कुल एलिजिबल है तो आप जल्दी से इसको अप्लाई कर दीजिए और बिल्कुल भी देर मत कीजिए, क्योंकि फ्रेशर्स के लिए बहुत लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज आ रही है। मगर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही ख़त्म, बिल्कुल ही फ्रीज हो गई है, मगर हाँ बहुत लिमिटेड आ रही है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेशर्स की जितनी भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, जैसे कि हम हमारे ग्रुप में भी डालते हैं, हमारे चैनल पे भी डालते हैं, तो आप जितना हो सके उतना अप्लाई कीजिए। और ये मत सोचिए कि मतलब मेरे को इसके अंदर एक्सपर्टीज़ नहीं है, प्रोफिशिएंसी नहीं है। एक बार आप भर दीजिए, उसके बाद आपको क्वेश्चंस का पता पड़ जाएगा कि किस एक्सपीरियंस पे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वो आपके एक तरीके से बेटरमेंट, जब आप दूसरा इंटरव्यू देंगे, तीसरा देंगे, चौथा देंगे, तो उसमें आपको क्लियर होता जाएगा। कुछ क्वेश्चंस जो होंगे वो रिपीटेड होने लग जाएंगे थोड़े इंटरव्यू देने के बाद। तो जल्दी से इस पे अप्लाई कीजिए और मैं इसका जो लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और आपको अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और नहीं हो तो आप हमें हमारा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम वहाँ पे डेली जॉब अपडेट्स देते रहते हैं, फ्रेशर्स के लिए भी और एक्सपीरियंस के लिए भी। So thanks for watching.